श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है। इस वजह से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और उसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं। दोस्तों, इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में छठे भाव में रहेंगे। इस दिन आपका व्यापार, जॉब जैसे है वैसे चलते रहेंगे। किसी तरह का नुकसान तो नहीं होगा, लेकिन फायदा भी होने की संभावना कम है। निवेश करने के लिए समय जोखिम भरा रहेगा। सामान गुम हो जाना या चोरी होने की संभावना ज्यादा है, विशेषकर यात्रा के दौरान। तो यात्रा के दौरान अपने सामान का विशेष ख्याल रखना पड़ेगा। यात्राएं इस समय में करना ठीक नहीं रहेगा। अगर ज्यादा जरूरत नहीं है तो यात्राएं ना करें। मैरिड लाइफ में इस दिन तनाव भरी स्थितियां उत्पन्न हो सकती है। शांति बनाए रखे। घर परिवार में किसी बात पर मतभेद होने की संभावना रहेगी। ग्रहमान खराब तो नहीं है, लेकिन अच्छा भी नहीं कहा जा सकता। स्थितियां सामान्य बनी रह सकती है। अगर आप विदेश में व्यापार या जॉब करते हैं तो आपके लिए समय काफी अच्छा रहेगा। विदेश से धन कमाने के लिए भी समय अच्छा रहेगा। अगर लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ के लिए समय सामान्य रहेगा। किसी को प्रपोज करने के लिए, प्यार जताने के लिए समय अनुकूल नहीं है। अपने परिवार से शादी के लिए अनुमति लेनी है तो ये दिन ठीक नहीं रहेगा। थोड़ा सचेत रहे, शांत रहे, जीवन को एंजॉय करने की कोशिश करते रहे। अगर स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य के लिए समय अनुकूल नहीं है। कोई बड़ी परेशानी तो नहीं होगी। जो लोग पहले से बीमार हैं उन्हें सेहत का ख्याल रखना होगा। सेहत से संबंधित छोटी मोटी परेशानियां इस समय में सता सकती है। दोस्तों, इस दिन परेशानियां, नुकसान या स्वास्थ्य से जुड़ी परेशानियां आपको सताए तो मंदिर जाकर भगवान का दर्शन जरूर करें और एक रुपए का सिक्का मंदिर के मुख्य गुल्लक में जरूर डालें। आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना करना ना भूलें। और इस दिन चंदन या केसर का तिलक अपने माथे पर जरूर लगाएं। हमारा स्वास्थ्य काफी हद तक हमारी आदतों पर निर्भर होता है। अगर आप एक्सरसाइज, योगा करते हैं, सुबह टहलने जाते हैं, अपने स्वास्थ्य के अनुरूप डाइट प्लान बनाकर उसे अच्छे से निभाते हैं तो सेहत से जुड़ी परेशानियां आने की संभावनाएं काफी कम हो जाती है और इम्यूनिटी बढ़ने से मौसमी बीमारियों का खतरा भी नहीं सताता। तो दोस्तों, खुद को स्वस्थ रखने की कोशिश जरूर करें। इस दिन हरे रंग का इस्तेमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और पांच अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।